Hello everyone, I am Sonam, welcome back to my YouTube channel APNA VIDYALAY। आज के इस वीडियो में हम आप सभी को बताएंगे एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक। तो यहाँ पे
आज रास्ता बना लिया तो कल मंजिल भी मिल जाएंगी। आज रास्ता बना लिया तो कल मंजिल भी मिल जाएंगी। हौसलों से भरी ये कोशिश एक दिन जरूर रंग लाएगी। इस वीडियो में हम आप सभी को बताएंगे 2023 board exam में आप लोग 95% कैसे लाएंगे, यानी इसके लिए आपको क्या करें और कैसे आपको पढ़ना है, कितना पढ़ना है और आप लोग किस तरीके से एक टॉपर बनेंगे, यानी आप लोग टॉपर कैसे पढ़ते हैं, कैसे आप लोग टॉपर बनेंगे। आज के इस वीडियो में हम आपको सब कुछ बताने वाले हैं जो कि आप सभी लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। तो आप लोग वीडियो को बिना स्किप के एंड तक देखिएगा। जैसा कि हम आप सभी को बता दें कि हमारे APNA VIDYALAY यूट्यूब चैनल से पढ़े हुए स्टूडेंट इस बार न कि सिर्फ जिला टॉपर बल्कि प्रदेश टॉपर भी बने हुए, जो कि हमारे APNA VIDYALAY यूट्यूब चैनल से पढ़े हुए थे। तो इतनी हमारी फेमस यूट्यूब चैनल है APNA VIDYALAY। आप भी चाहते हो, आपके अंदर भी जिद है कि 2023 board exam में एक टॉपर स्टूडेंट बनने के लिए, एक अच्छे परसेंटेज लाने के लिए, तो आप लोग हमारे इस यूट्यूब चैनल APNA VIDYALAY से पढ़िए और आपको किस तरीके से पढ़ना है, कितना पढ़ना है, कैसे पढ़ना है और एक टॉपर कैसे पढ़ता है कि वो अपनी board exam में संतानवे, अंठानवे और निन्यानवे तक परसेंटेज लाते हैं। तो यहाँ पे हम आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट तरीके से बताने वाले हैं। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले आपको कैसे पढ़ना है, ठीक है, और एक टॉपर आपसे क्या अलग करता है कि उसका परसेंट अच्छे आते हैं और उसके नंबर भी काफ़ी अच्छे आते हैं और वो टॉपर बनता है। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले हम आपको यही बताएंगे कि टॉपर्स कैसे पढ़ते हैं, यानी एक टॉपर अपनी पढ़ाई कैसे करता है कि वो board exam में टॉप कर जाता है। तो यहाँ पे हो गया ये टॉपर और यहाँ पे हो गए आप, ओके। तो आपको देखिए कैसे पढ़ना है और एक टॉपर कैसे पढ़ता है। तो यहाँ पे देखिए सेम टाइम, यानी कि 24 घंटे की समय एक टॉपर को भी मिलता है एक दिन में और आपको भी मिलता है, ठीक है। और यहाँ पे सेम बुक्स, यानी जो भी बुक्स आप पढ़ रहे हैं वो आप भी पढ़ते हो और एक टॉपर भी पढ़ता है। तो यहाँ पे देखिए, अगर वही चीज़, वही टाइम, वही बुक्स एक टॉपर करता है और पढ़ता है, ठीक है, और उसी समय में पढ़ता है और वो board exam में टॉप कर जाता है, तो आपको भी वही चीज़ मिला है, तो आप क्यों नहीं करते? क्योंकि आप जो है ना वो डेली स्टडी नहीं करते हो। और जो ये टॉपर होता है वो क्या करता है, प्रिपरेशन करता है, यानी शुरू से ही उसकी तैयारी करता है, ठीक है, तभी क्या करता है और रेगुलर करता है। ये नहीं कि एक दिन पढ़े और चार दिन आराम कर दिए, रेस्ट करने लगे। तो ऐसे स्टडी किसी भी काम की नहीं होगी और आप लोग ऐसे स्टडी करोगे तो कभी भी 95% नहीं ला पाओगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आपको क्या करना है, रेगुलर स्टडी करना है। आप लोग थोड़ा ही पढ़िए लेकिन रेगुलर पढ़िए, तभी आप लोग अच्छे सक्सेसफुल स्टूडेंट बनेंगे।
ठीक है। यहाँ पे देखिए, फिर उसके बाद देखिए सेम कॉपी, आप भी जो कॉपी लेते हो वही कॉपी यानी एक टॉपर भी यूज़ करता है, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पे सेम टीचर, जो टीचर यानी कि टीचर जो होते हैं स्कूल में वो एक टॉपर को भी पढ़ाते हैं, ये नहीं कि कोई इंजीनियर या कुछ और आकर वैज्ञानिक कोई पढ़ा दिया, ठीक है, उनको भी टीचर पढ़ाता है और आपको भी टीचर पढ़ाते हैं। तो बताइए आप लोग क्यों नहीं टॉप कर सकते? क्योंकि आप लोग रेगुलर स्टडी नहीं करते और आपके अंदर एक जुनून और जिद नहीं होता कि नहीं हम एक टॉपर स्टूडेंट बनेंगे, मुझे इतनी परसेंटेज लाना है। बाकी यहाँ पे आपको भी दो हाथ है और दो पैर है और एक टॉपर को भी है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे आप लोग नहीं करना चाहते, इसलिए आप लोग एक लक्ष्य बनाइए, एक टारगेट बनाइए, तभी आप लोग टॉपर स्टूडेंट बनेंगे। अब यहाँ पे हम आपको बताएंगे कि कैसे आपको पढ़ना है, क्या पढ़ना है, ठीक है, किस तरीके से आपको स्टडी करना है। अब यहाँ पे देखिए टॉपर जो होते हैं वो क्या करते हैं, डेली पढ़ाई करते हैं, जैसा कि हमने आपको बताया, मेहनत करते हैं, ठीक है, उनके पास सफलता का मंत्र पता रहता है उनको, किस तरीके से मुझे सफल होना है। और यहाँ पे देखिए थोड़ा ही पढ़ता है, यानी एक टॉपर थोड़ा ही पढ़ता है, चार यानी कि फोर टू फाइव यानी चार से पाँच घंटे ही सिर्फ पढ़ता है, लेकिन वो क्या करता है, स्मार्ट वर्क करता है, यानी स्मार्ट तरीके से पढ़ता है, ठीक है, काफ़ी अच्छे तरीके से समझ बूझ कर लॉजिकल पढ़ता है, जिससे कि वो एक बार पढ़ लेता है तो उसको क्या करता है, भूलने की नाम नहीं लेता, यानी ऐसे पढ़ता है, तभी उसका पंचानवे से लेके अंठानवे और निन्यानवे परसेंटेज आते हैं। और यहाँ पे आप क्या करते हो कि आठ से दस घंटे यानी हमेशा ही पढ़ोगे, फिर भी आपका क्या होगा, अस्सी पचासी ये इतने ही आएगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि आप लोग दिन भर भी पढ़ोगे ना फिर भी आपका इतना ही आएगा, क्योंकि आप जो हो वो स्मार्ट वर्क यानी स्मार्ट स्टडी नहीं कर रहे हो, ठीक है, लॉजिकल नहीं कर रहे हो, सिर्फ आप लोग बुक देखे हुए आपका ध्यान कहीं इधर है कहीं उधर है, कहीं समोसे पर है, कहीं स्कूल के किसी दोस्त पे है। तो ऐसे आप लोग नहीं पढ़ोगे, बिल्कुल ध्यान से और आपको सीरियसली पढ़ना है, तभी आप लोग एक अच्छे परसेंटेज लाएंगे, ठीक है। जैसा कि आप लोग यानी कि प्रिंस टॉपर जो हैं क्लास टेंथ के, उन्होंने बताया कि काफ़ी हमने सीरियसली पढ़ा, जो भी पढ़ा वो सीरियसली पढ़ा, और यहाँ पे यानी मेरा टाइम नहीं क्लियर होता था, मैं इतना अच्छे से वो पढ़ता था कि उसको नहीं पता चलता था कि कितना बज रहा है, क्या हो रहा है, कुछ नहीं। तो इसलिए आपको ऐसे मगन होकर सीरियसली स्टडी करना है, तभी आप लोग अपनी board exam में एक टॉपर स्टूडेंट बनेंगे। नेक्स्ट यहाँ पे देखेंगे पॉइंट। अब देखिए हमारा नेक्स्ट जो पॉइंट है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हर एक स्टूडेंट के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट यही है कि सेट योर टारगेट, यानी आपको क्या करना है कि सबसे पहले अपनी टारगेट, अपने लक्ष्य को क्या करना है, सेट करना है, ठीक है। यानी आपको board exam 2023 में कितने परसेंटेज लाने हैं, तभी आप लोग पहले सेट करोगे, तभी उसी हिसाब से आप लोग अपनी स्टडी करोगे। यानी आपको ये ध्यान रखना है कि आप लोग 60 परसेंट का लक्ष्य न बनाए। यानी आप लोग 60 परसेंट का लक्ष्य बनाते हैं तो आप लोग सक्सेस नहीं हो पाओगे। इसलिए आपको पचासी का, नब्बे का, पंचानवे और अंठानवे परसेंट का लक्ष्य बनाएँगे, तभी आप लोग एक टॉपर स्टूडेंट और टॉपर लिस्ट में आएँगे, ठीक है। फिर यहाँ पे देखिए क्या करना है आपको कुछ, अगर आप लोग टाइम टेबल फॉलो करना चाहते हो तो आपको क्या करना है कि ऐसा टाइम टेबल बनाना है जिससे आप आसानी से फॉलो कर सको, ठीक है। यानी अगर आप लोग फॉलो करना चाहते हैं तब आप लोग ऐसा टाइम टेबल बनाइए। अगर आप लोग कहोगे तो हम आपको टाइम टेबल भी प्रोवाइड करा देंगे, ठीक है। यहाँ पे आपको ऑल सब्जेक्ट का बना लेना है। नेक्स्ट यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट है कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्या है कि आपको N C E R T का बुक्स लेना है, उसी से स्टडी करना है। प्लस आपको थ्री इयर्स पेपर यानी कि जो प्रीवियस ईयर्स होते हैं उसको आपको सॉल्व करना है, ठीक है। उसको रेगुलर आपको देखना है और पढ़ने के बाद आपको एक पेपर सेट जरूर देख लेना है, ठीक है। उसको देख लेना है कि कैसा क्वेश्चन क्या आता है उसमें, तो आपको, और वैसे भी हम आपको यहाँ पे प्रोवाइड भी कराएँगे और हम आप सभी को फ्री नोटबुक भी देंगे, ठीक है, जो कि मेरा खुद का लिखा हुआ रहेगा, जिससे कि आप लोग तैयारी करोगे तो आपका आसानी से board exam में पंचानवे परसेंट तक आ सकते हैं। और नेक्स्ट यहाँ पे देखिए, आप लोग कोचिंग करते हो, स्कूल तो जाते हो, फिर उसके बाद कोचिंग भी करते हो, तो हाँ सब कुछ कीजिए, ठीक है, लेकिन आपको सेल्फ स्टडी सबसे नेसेसरी है। यानी आप लोग क्या करो कि सेल्फ स्टडी ज़रूर करो। अब देखिए आप लोग जितने भी टॉपर को देखे होंगे तो वो सिर्फ यही कहते हैं कि हमने सेल्फ स्टडी किया और कुछ ऑनलाइन स्टडी किया, यानी कि कुछ फ़ोन से ऑनलाइन देखते हैं, जैसे कि प्रिंस टॉपर और भी कई स्टूडेंट जो प्रदेश टॉपर किए जो कि मेरे चैनल से स्टडी किए थे, ठीक है, उन्होंने कमेंट भी किया था, तो इसलिए वो सेल्फ स्टडी करते थे और काफ़ी कंफ्यूजन थोड़ा बहुत आ जाता था, जिससे वो चैनल से स्टडी कर लेते थे यूट्यूब पे। तो यहाँ पे आपको सेल्फ स्टडीज होता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है और इससे आप लोग बिल्कुल बहुत ही अच्छा परसेंटेज अपने board exam में ला सकते हैं। तो आपको तीन से चार घंटे सेल्फ स्टडी ज़रूर करने हैं, तभी आप लोग board exam में पंचानवे से लेके अंठानवे परसेंट ला सकते हैं और एक टॉपर स्टूडेंट बन सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके से स्टडी करना है। इसके बाद देखिए हम आपको कुछ यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट, जैसे कि टॉपर बनना है तो आपको कैसे स्टडी करना है, क्या पढ़ना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको देखिए जो भी आपके फार्मूले वाले जो सब्जेक्ट है, ठीक है, तो उसका आपको फार्मूला तैयार कर लेना है। जैसे साइंस हो गए, ठीक है, और भी मैथ हो गए, तो ये सब का आपको फार्मूला ज़रूर तैयार कर लेना है, क्योंकि फार्मूला बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। आप लोग फार्मूले से डेफिनेशन भी बना सकते हैं, यूनिट्स मात्रक भी निकाल सकते हैं और इससे आप लोग न्यूमेरिकल को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, तो इसमें आपको फार्मूला याद कर लेना है। नेक्स्ट यहाँ पे यहाँ पे चैप्टर के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक को, जो कि हम आपको डेली वीडियो प्रोवाइड कराएंगे, आप लोग सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। ठीक है, तो आप लोग क्लास टेंथ वाले जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अब डेली वीडियो आएंगे। फिर उसके बाद यहाँ पे क्या है कि आपको इम्पोर्टेंट टॉपिक वो सभी लेसन से आए हुए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन और न्यूमेरिकल्स को भी सॉल्व करना है। अब हम डेली आपको कराएंगे। नेक्स्ट यहाँ पे जैसे आपको हमारे चैनल पे टेस्ट, ठीक है, टेस्ट भी मिलेंगे और फिर उसके बाद रिवीजन भी हम कराएंगे। जीतने वाले कुछ अलग चीज़ें नहीं करते, बस वो किसी चीज़ों को अलग तरीके से करते हैं। ठीक है, तो आपको भी अलग तरीके से करना है और 2023 में एक टॉपर स्टूडेंट बनना है, जो कि हमारे चैनल APNA VIDYALAY यूट्यूब चैनल से स्टडी करके।
आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो पसंद आए तो एक बड़ा सा लाइक कर दे, चैनल पे नए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दे। Thanks, all the very best, bye bye.